हट कर बैठा चांद एक दिन माता से वो बोला, हट कर बैठा चांद एक दिन माता से वो बोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला, सिलवा दो माँ मुझे ऊन का मोटा एक झिंगोला। सन सन चलती हवा रात भर जाड़े से मरता हूँ, सन सन चलती हवा रात भर जाड़े से मरता हूँ, टिटुर टिटुर कर किसी तरह यात्रा पूरी करता हूँ। आसमान का यह सफ़र और मौसम है जाड़े का, आसमान का यह सफ़र और मौसम है जाड़े का, ना हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का, ना हो अगर तो ला दो कुर्ता ही कोई भाड़े का। सुन बच्चे की सुन बात कहा माता ने अरे सलोने, बच्चे की सुन बात कहा माता ने अरे सलोने, कुशल करे भगवान लगे ना तुझको जादू टोने, कुशल करे भगवान लगे ना तुझको जादू टोने। जाड़े की तो बात सही है पर मैं तो डरती हूँ, जाड़े की तो बात सही है पर मैं तो डरती हूँ, एक नाप में कभी नहीं मैं तुझको देखा करती हूँ। कभी एक उंगुल भर चौड़ा कभी एक फुट मोटा, कभी एक उंगुल भर चौड़ा कभी एक फुट मोटा, बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा, बड़ा किसी दिन हो जाता है और किसी दिन छोटा। घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है, घटता बढ़ता रोज किसी दिन ऐसा भी करता है, नहीं किसी की आंखों को तू दिखलाई पड़ता है। अब तू ही बता नाप तेरी किस रोज लिवाए, सीधे एक झिंगोला जो हर रोज बदन पे आए, सीधे एक झिंगोला जो हर रोज बदन पे आए। नमस्कार, मैं हूँ रोमा रानीगंज अररिया से। बच्चों, आज मैं आपके सामने पुनः एक कहानी लेकर आई हूँ जो एक चांद से बच्चे की कहानी है। अभी अभी मैंने जो आपको ये कविता सुनाई, ये कविता इस सप्ताह एक महान राष्ट्रकवि जिनका नाम रामधारी सिंह दिनकर है, उन्हीं को समर्पित यह कविता का मैंने गायन किया, क्योंकि उनका तेईस सितंबर को जन्म दिवस था।
यह कविता उन्हीं को समर्पित है। बच्चों, आपको एक बात पता है? ये चांद का कुर्ता, ये कविता किसने लिखी है? ये हमारे राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखी थी। और ये बहुत ही प्यारी सी कविता है, सुनकर आपको मजा आया ना? पता है ये कविता कौन सी पुस्तक में है? हाँ, आपके हिंदी पुस्तक कोम्पल में है, जो पांचवी कक्षा की है। मजा आया ना? आप भी इसे पढ़कर खूब मजा ले सकते हैं। चलिए, तो आज मैं उसी तरह एक चांद से बच्चे की कहानी सुनाने आई हूँ, जिनको सुनकर आपको बड़ा ही मजा आने वाला है। बात थोड़े समय की पहले की है। हाँ, एक घर में एक बच्चे ने जन्म लिया। वो बहुत ही प्यारा था। उसकी दादी ने उसका नाम चांद रख दिया। चांद का चेहरा बिल्कुल चंदा मामा के जैसा चमकता रहता था। वो बड़ा ही प्यारा था, सभी उसको खूब लाड़ प्यार करते थे। माँ भी उसको बहुत प्यार करती थी और नानी दादी का तो वो लाडला था ही। धीरे धीरे चांद बड़ा होता गया और उसकी सारी ख्वाहिशें भी पूरी होने लगी, क्योंकि वो घर का लाडला बच्चा था। पर चांद की एक बुरी बात होने लगी। हुआ यूं कि अब चांद काम नहीं करना चाहता था। वो अब धीरे धीरे तीसरी कक्षा का छात्र हो चुका था। वो स्कूल पढ़ने जाया करता था, पर कभी होमवर्क नहीं बनाया करता था। शिक्षक उसे हमेशा डांटा करते, चांद तुमने होमवर्क क्यों नहीं बनाया? मैडम मैडम आज मेरे ना पेट में दर्द था, इसलिए मैंने होमवर्क नहीं किया, कल मैं जरूर करके लाऊंगा। ठीक है चलो। चांद की मीठी मीठी बातें सुनकर शिक्षक भी भरमा जाते। वो बच्चे को क्या कहते, बोले ठीक है चलो अगले दिन तुम होमवर्क बनाकर दिखा देना। चांद इस तरह बहाने बनाने के आदतों का शिकार हो गया। अब उसे अपने काम दूसरों से कराना अच्छा लगने लगा। वो नानी दादी से कहानियाँ सुनता था, उसे कहानियाँ सुनने में बड़ा मजा आता था। एक दिन दादी ने उसको परी की कहानी सुनाई, लाल परी की, जो अपने पंख फैलाकर आसमान में उड़ती है। उसे कहानी सुनकर बड़ा मजा आया। लाल परी के पास एक छड़ी थी, जादुई छड़ी।
लाल परी अपना सारा काम उस जादुई छड़ी से सुन करवा लेती थी। दादी ने ऐसा बताया। तब उसे सोच में आया, समझ में आया, काश ये लाल परी की छड़ी मुझे मिल जाए तो कभी शिक्षक की डांट न सुनना पड़े। और मम्मा जो बार बार कहती है कि होमवर्क बनाओ, कपड़े समेटो, ये करो वो करो, वो मुझे करना नहीं पड़ेगा। मैं तो सिर्फ खेलूंगा, कूदूंगा, मस्ती करूंगा और मेरा सारा काम भी वो छड़ी कर देगी। कैसे वो छड़ी मिले, कैसे वो छड़ी मिले, वो सोचता रहता। दादी से हमेशा पूछता रहता, दादी माँ दादी माँ, क्या परियां अब भी उड़ती हैं? दादी अपने बच्चे को प्यार से समझाती, हाँ बच्चे, परियां उड़ती हैं पर मुझे तो दिखाई नहीं दी, लेकिन सुना है जो प्यार से बुलाए तो परी आ जाया करती है। बोला, अच्छा मैं भी बुलाऊंगा तो आ जा आ जाएगी। दादी ने उसे फुसलाने के लिए यूं ही बोल दिया, हाँ आ जाएगी। पर चांद को तो उनकी बातों पर विश्वास हो गया। चांद अब सोता तो सपने में भी उसे लाल परी नजर आती। करे तो क्या करे, वो डेली प्रतिदिन वो सपने में भी परी से कहता, परी परी रानी, परी रानी, अपनी ये जादुई छड़ी मुझे दे दो ना। एक दिन इसी तरह चांद सोया हुआ था, सपने में उसे लाल परी आई। लाल परी ने कहा, चांद उठो चांद, तुम प्रतिदिन मुझे पुकारते हो, आज मैं तुमसे मिलने आई हूँ। चांद सपने में उठा और पूछा, आप आ गई? मैं तो प्रतिदिन आपको पुकारता हूँ, आप कितनी प्यारी हो, आप मेरे पास आ गई हो। बोला, हाँ मैं तो आ ही जाती हूँ, जो बच्चा मुझे प्यार से पुकारता है मैं उसके पास चली आती हूँ। बताओ तुमने मुझे क्यों पुकारा, क्यों बुलाया परी लोक से? उसने कहा, मुझे ना आपकी ये पर छड़ी बहुत अच्छी लगती है, बहुत प्यारी लगती है, मुझे ना ये छड़ी चाहिए। लाल परी ने कहा, बस इतनी सी बात, ये आपको ये वाली छड़ी चाहिए? बोला, हाँ। अच्छा मैं ये छड़ी जरूर दूंगी, पर एक शर्त है। बोला, क्या? बस ये पंद्रह दिन तक तुम्हें अपने सारे काम स्वयं करने होंगे और करने के बाद तुम्हें उसे अपनी एक डायरी में नोट करनी होगी। नोट करने के बाद उसे आपको अपने शिक्षक या माता-पिता या दादी माँ से हस्ताक्षर करवाना होगा, ताकि मुझे विश्वास हो जाए कि ये काम आपने खुद ही किया। और जब मैं मुझे वो नोटबुक मैं देख लूँगी तो ये छड़ी मैं आपको दे दूँगी, क्योंकि ये छड़ी उन्हीं बच्चों को मिलती है जो मेहनत करना जानते हैं, जो अपना काम स्वयं ही करते हैं।
चांद ने कहा, बस इतनी सी बात है। हाँ, पंद्रह के दिन की ही तो बात है, मैं सारे काम अपने खुद कर लूँगा, मैं आलसी नहीं बनूंगा। बोला, ठीक है, चलो अच्छी बात है। बस परी उनके सपने से चली गई। चांद की तब अचानक से नींद खुल गई। वो सोच में बैठ गया, क्या सच में परी आई थी? क्या मेरे सपने में आई थी या मेरे पास आई थी? अब वो सोचने लगा। फिर सोचा, अच्छा चलो पंद्रह दिन की तो बात है, अगर मैं ऐसा काम कर लेता हूँ तो शायद मुझे वो छड़ी मिल जाए। तो चांद ने ऐसा ही काम किया। वो अब सुबह सवेरे उठ जाया करता और खूब व्यायाम करता, कसरत करता, एक अच्छे से अपने सारे काम करता और आलस तो उसने छोड़ ही दी और प्रतिदिन वह कुछ कुछ अच्छे काम भी करता और अच्छे काम कर कर करके वो एक अपनी डायरी में नोट करता जाता। आज मैंने एक्सरसाइज किया, आज मैंने दूध फेंका नहीं गिलास में, पूरा दूध का बॉटल फिनिश कर लिया। आ, फिर आज मैंने नाश्ता समय पे कर लिया, नाश्ते को मैंने फेंका नहीं, मैंने पूरा नाश्ता खाया। ऐसे सारे काम उस छोटे बड़े सारे काम वो नोट करता गया। आज मैंने पौधों को पानी दिया, आज मैंने चिड़ियों को दाना दिया, आज मैंने दादी माँ को ग्लास पानी का दिया। ऐसी ऐसी सारी बातें वो नोट करता गया। वो स्कूल भी अब जाता, होमवर्क बना कर जाता और डायरी में अपने टीचर से सिग्नेचर करवा लेता। टीचर सोचती, क्या बात है, चांद तो बहुत ही बदल गया। धीरे धीरे उसके स्वास्थ्य में सुधार हो गई, चेहरा और भी अच्छा हो गया और वो स्कूल का बड़ा ही होनहार और अच्छा बच्चा बन गया। सभी लोग अब उसे प्यार करने लगे, सभी उसे बुलाने लगे, सारी जगह उनकी प्रशंसा होती। शिक्षक मंच पर भी जाकर के चांद की बड़ाई करने लगे। चांद को बड़ा अच्छा लगा। अब लगा कि उसे अब तो वो उसे छड़ी मिलने ही वाली है कि अब तो सभी लोग मुझे कहते मैं अच्छा बच्चा हूँ, मैं अच्छा बच्चा हूँ। दादी नानी भी उसे खूब प्यार करने लगी कि चांद कितना अच्छा हो गया, कितना बदल गया है, देखो कितनी हमारी सेवा किया करता है, है। चांद बड़ा खुश हुआ और उसने डायरी में सारे के हस्ताक्षर ले लिए। पंद्रह दिन बीत गया। चांद पंद्रहवें दिन उस रात को सोने से पहले वो डायरी अपने बिस्तर के पास ले गया। वहाँ रखकर तकिए के पास वो आराम से सो गया। जब गहरी नींद में वो सो गया तो रात में सच में उसकी परी आई, लाल परी। बोली बोली चांद उठो उठो। चांद जग गया। कहा, क्या तुमने अपना काम स्वयं किया है? बोला, हाँ, मैंने तो सारे काम स्वयं किए हैं। बोला, ठीक है, ये लो, मैं तुम्हें यह लाल छड़ी, जादुई छड़ी है ये मेरी, मैं तुम्हें दे देती हूँ, लाल परी की लाल छड़ी है।
यह तुम्हारा इनाम है। चांद बड़ा खुश हुआ, बोला ये छड़ी तब तक काम करेगी जब तक तुम इस छड़ी से जो जो काम करवाओगे उसे भी तुम उस डायरी में नोट करोगे और वहाँ वहाँ तुम हस्ताक्षर करवाओगे। चाहे तो प्रतिदिन कराना या पंद्रहवें दिन ही करा लेना। बोला ठीक है, पंद्रह पंद्रह दिन में तुम्हें इस छड़ी से किए गए कार्यों का वर्णन करके और उसके नीचे किसी एक का भी हस्ताक्षर ले लेना। बोला ठीक है। अब तो यही करना था। चांद बड़ा खुश हुआ। अब वो सवेरे उठा तो देखता है सच में उसके पास जादुई छड़ी पड़ी हो। बड़ा खुश हुआ कि अरे ये तो मेरा इनाम मिला, मैंने अच्छे काम किया और मुझे अब अब मुझे तो आराम ही आराम है भैया, मैं तो खूब खेलूँगा, खूब मस्ती करूँगा और पढ़ाई तो अब करनी ही नहीं है, ये छड़ी करेगी। ऐसा सोचकर उसने अब सारे होमवर्क छड़ी से कराने शुरू कर दिए और सारे काम वो अब छड़ी से ही कराता, वो छड़ी लेके घूमता रहता। अब उसने सारे बातें उस डायरी में नोट कर ली और नोट करने के बाद वो छड़ी ने होमवर्क बनाई, छड़ी ने मैं दूध का ग्लास जो है वो फिनिश नहीं किया पर दूध उसमें पड़ा हुआ था, छड़ी ने उसे गायब कर दिया। मेरे खिलौने छड़ी ने समेटे, मेरा बिस्तर छड़ी ने बनाया, सारी बातें। अब एक्सरसाइज मुझे करनी नहीं पड़ती है। बस अब उसे लगा कि अब तो भैया मेरे अच्छे दिन आ गए। पर धीरे धीरे इस छड़ी की वजह से चांद आलसी होता गया और उसके चेहरे से खुशी भी गायब हो गई। पता है क्यों? जब वो पंद्रह दिन तो खूब मस्ती किया, पंद्रहवें दिन तो मैं तो कम से कम उसे एक का भी सिग्नेचर चाहिए। अब सोच रहा है वो किससे साइन करवाऊं, किससे साइन कराऊं। फिर सोचा मैं दोस्तों से साइन करवा लेता हूँ, दोस्तों से साइन करवाऊंगा तो दोस्तों को पता चल जाएगा कि मेरे पास छड़ी है, मैं सारा चीज़ ये जो खेल खिलौने भी लाता हूँ छड़ी से, ये मेरी छड़ी कोई चुरा न ले गए। अब उसे उस छड़ी के का डर समाने लगा। शिक्षक के पास गए, जाता हूँ कि होमवर्क मैंने नहीं बनाया, ये छड़ी बनाती है और जो मुझे सवाल नहीं आता ये छड़ी बताती है, तब तो मैं मुझे पिटाई भी लगेगी। और पिटाई लगे या ना लगे, शिक्षक तो को तो आजकल मारते नहीं है, पर हो सकता है कि शिक्षक अब मुझे अच्छे बच्चे नहीं करेंगे, शायद इस छड़ी को ही कहेंगे ये छड़ी अच्छी है, वो भी मांगने लगे। अब वो परेशान होने लगा उस छड़ी की वजह से।
उसकी खुशी खत्म होती गई। अब वो जहाँ भी जाता, छड़ी को साथ लेके जाता और छड़ी की निगरानी में ही सारा समय उसका व्यतीत होने लगा। खेलने भी जाता तो उसे छड़ी की चिंता सताती कि छड़ी कोई निकाल ना ले मेरे बैग बैग से। घर पे भी जाता, घर पे भी रखता तो उसे लगता घर में काम करने वाले आए, किसी को वो छड़ी ना मिल जाए, दादी नानी के को छड़ी ना मिल जाए और वो उसे आ, मतलब आ, कुछ फालतू सामान समझ कर वो फेंक ना दे। बस उसे वो सारी उसकी मस्ती ख़त्म हो गई, खुशी ख़त्म हो गई। उस छड़ी को बचाने और उसको संभालने में ही वो सारा समय व्यतीत करने लगा। अब उसे खाने खाना भी अच्छा नहीं लगता। छड़ी से मिठाइयाँ लेता, छड़ी से चॉकलेट लेता, पर वो खा नहीं पाता। उसे बस एक डर सा समाया रहता कि ये छड़ी कहीं ये मेरी छड़ी खो ना जाए, कहीं ये मेरी छड़ी ले ना ले और किसी को ये मेरी डायरी से पता ना चल जाए कि सारा काम छड़ी ने किया है। पंद्रह दिन बीत गए, उसे बड़ा मज़ा अब बिल्कुल नहीं आया। पंद्रहवें दिन वो हार करके उस छड़ी और डायरी के साथ फिर सो गया। परी उसके सामने आई। वह लाल परी के पास गया और उसको पकड़ करके एकदम गले लग करके रोने लगा। परी ने कहा, चाँद बेटे, तुम क्यों रो रहे हो? तुम्हें तो छड़ी चाहिए थी, मैंने तो तुम्हें वो छड़ी दे दी, अब तो तुम्हें खुश होना चाहिए, पर तुम तो रो रहे हो। बोला, परी रानी, परी रानी, मुझे ये छड़ी नहीं चाहिए। बोला, क्यों? मैं अब समझ गया हूँ कि मेहनत ही सबसे अच्छी छड़ी है। जब मेहनत कर, मैं कर रहा था, मैं सारे काम स्वयं कर रहा था, तो लोग मेरी प्रशंसा कर रहे थे और मुझे खुशी हो रही थी। आज मेरे पास ये छड़ी है और सारा काम छड़ी करती है, तो मैंने क्या किया? अगर मैं किसी को बताता हूँ तो उन्हें पता चल जाएगा कि ये छड़ी ने क्या, और सारे लोग वो छड़ी के पीछे पड़ जाएंगे। अब मैं खेल भी नहीं पाता, मैं दोस्तों के साथ जा नहीं पाता, मैं कमरे को छोड़ कर के कहीं और जा नहीं पा रहा हूँ इस छड़ी की वजह से, क्योंकि मेरा सारा समय इस छड़ी को संभालने में लग गया। ये आप छड़ी आप ले लो और मुझे मेरी मुस्कान मुझे वापस दे दो। इसने मेरी मुस्कान चुरा ली, मैं हंस नहीं पा रहा हूँ। परी बहुत खुश हुई, बोली, मेरे बच्चे, मैं समझ गई कि तुम्हें समझ आ गया कि मेहनत ही सबसे वो जादुई छड़ी है जो इंसान को हमेशा खुश रख सकती है, उसे मस्ती भी दे सकती है, हंसा भी सकती है। और ये जादुई छड़ी यह तुम्हें वो खुशी नहीं दे सकती असल में जो मेहनत खुशी दे सकती है। मेरे प्यारे बच्चे, तुमने ये बात समझ ली और मुझे ये खुशी है कि सारे बच्चे बिल्कुल तुम्हारी तरह हो जाएं और स्वयं ही वो अपना काम करने लगे। अब वो चांद उस छड़ी को देख करके बड़ा खुश हुआ, बोला परी रानी मैं अब बहुत खुश हूँ, मैं फ्री हो गया, इसको इससे मुझे मुक्ति मिल गई कि मुझे इसे संभालना नहीं पड़ेगा और मुझे डर नहीं लगेगा किसी कोई चुरा लेगा। परी उसको देख करके वो बहुत खुश हुआ और डायरी अपने पास ले गया। बोला अब मैं अपनी सारी अच्छी बातें इस डायरी में लिखूंगा और खूब खुश रहूंगा। तो बच्चों कहो, मज़ा आया या ना आया? क्या हमें भी चांद जैसे बच्चे की तरह बनना है या नहीं बनना है? कि हमें भी उस चिराग की तरह जिनको ढूंढना है या चिराग को ढूंढना है या परी की वो जादुई छड़ी चाहिए? असल में हमारी मस्ती, हमारी खुशी हमारी मेहनत में है। हम जितना मेहनत करेंगे हमारी खुशी उतनी बढ़ेगी। इसी कहानी के साथ आप सबको धन्यवाद।